काबूल एरपोर्ट पर नियम कानून तब तहस महस हो गई जब प्लेन में चड़ने के लिए ऐसे भगदर मची ये भगदर ऐसी थी कि मानो ये फ्लेन नहीं कोई बस हो डर का आलम ये रहा कि अफगानिस्तान से बाहर निकलने के लिए यहां लोग कुछ भी कर गुजरने को तयार थे अफगानियों को चारो और अपनी मौत नजरा रही है ऐसे में जिन्दगी के लिए वो कुछ भी कर गुजरने को तयार है रन में पर भागते प्लेन के आगे तोड़ते ये लोग प्लेन पर सवार हो जाने की कोशिशों में लगे हैं क्योंकि ये लोग अपनी आखों के सामने अपनी मौत देख रहे हैं इसलिए जिन्दगी को जैसे भी बचा सकते हैं बचाने की कोशिशों में जुट गए कुछ लोगों को जब प्लेन में जगे नहीं मिली तो वो प्लेन की पंक्खियों पर सवार हो लिए इसला परवाही का अंजाम ये रहा कि जैसे ही प्लेन हवा में उड़ा लोग एक एक कर जमीन पर आगिरे ये भगदर इसलिए भी मची क्योंकि काबूल एयर्पोर्ट को तालिबानियों ने जंग का मैदान बना दिया जन बचाने के लिए लोग अंतादून एयर्पोर्ट के भीतर भागे जा रहे हैं इन्हें तालिबान से बचने का एक ही रास्ता नजर आ रहा है और वो रास्ता है विमानों के जरीए किसी तरह काबूल से बाहर निकलने का लिहाज़ा विमान में सवार होने की ये जद्दो जहद देखिए बीती शाम से पूरी रात लोगों के काबूल एयर्पोर्ट आने का सिलसिला जारी रहा लोग रात को रन्वे पर ही सो गए और सुबह इस इंतजार में बैठे थे कि अमेरिकी राज़पती जो बाइडन इन्हें किसी तरह यहां से निकाल लेंगे उन्हें डर सता रहा था कि तालिबान इन्हें माड आलेगा काबूल की सारी सड़के एयर्पोर्ट की ओर ही जा रही थी देशत में भाग रहे लोगों की गाड़ियों का एयर्पोर्ट के बाहर भयंकर जाम लग गया अफगानिस्तान की रासधानी में ट्रैफिक ठप हो गया तालिबान के शिकंजे में फस चुके अफगानिस्तान से जैसे जैसे खबरे आ रही है विदेश में मौझूद अफगानियों का कलेजा मुहको आ रहा है चिंता अपने और अपनों के भविश्य को लेकर है और ऐसे में उन्हें हिंदुस्तान से बड़ी उमीद है वहां के सांसत से लेकर राश्पती के एडवाईजर रह चुके नामी गिरामी लोग सुरक्षा की आस भी भारत पहुंच चुके हैं हालात बेकाबू होते देख अमेरिका समेथ 60 से जादा देशों की तरफ से तालिबान से अपील की गई है और अपील में कहा गया है कि जो अफगानी या दूसरे मुल्क के लोग वहां से निकलना चाते हैं उन्हें तालिबान निकलने दे यही नहीं एरपोर्ट और बॉर्डर को भी खुले रखने की अपील की गई है लेकिन डर का आलम ये है कि यहां एक पल रहना भी लाखों लोगों को मौत की तरह लग रहा है अफगान के हालात पर भारत की नजरे टिकी हुई है अब देखने वाली बात होगी कि यह सिलसिला कब थमेगा